नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल Higher Education में एक बार फिर आपका स्वागत है और मैं हूं आपका दोस्त राहुल। और आज की इस वीडियो में चर्चा करने जा रहे हैं delhi university के अंदर BBA, FIA, BMS and BBE course की कंप्लीट एडमिशन प्रोसेस की डिटेल। CUET के इंप्लीमेंटेशन के बाद इसका एडमिशन प्रोसेस बिल्कुल चेंज हो चुका है। पहले इसको du jat के थ्रू लिया जाता था, du jat के अंदर इन तीनों कोर्सेज को कंबाइन करके एक ही एंट्रेंस एग्जाम होता था, उसके स्कोर के बेसिस पे आप इन तीनों कोर्सेज में एडमिशन लेते थे। इस साल CUET आ चुका है। CUET के अंदर ये तीनों कोर्स अलग अलग हो चुके हैं, लेकिन क्राइटेरिया बिल्कुल सेम है, इसलिए मैं आप लोगों को तीनों को एक साथ ही समझा दूंगा। bms है bachelor of management studies which is equal to BBA and BBE is basically bachelor of business economics. तीसरा आपके पास कोर्स है BBA in financial investment analysis. तीनों का ही क्राइटेरिया सेम है and college seat fees infrastructure सब कुछ मैं आप लोगों को समझाने वाला हूं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता दूंगा, admission process, seat and colleges, exam pattern, exam syllabus. इस वीडियो को देखने के बाद आपके माइंड में शायद ही कोई डाउट रहेगा, वो आप कमेंट सेक्शन में आगे पूछ सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया समझा देता हूं। CUET के इंप्लीमेंटेशन से delhi university ने एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंदर कुछ चेंजेस करे हैं, जैसे कि 60% आप लोगों का कंपलसरी होना चाहिए, वो अब हट चुका है। तो 60% अब मैंडेटरी नहीं है, इस चीज को ध्यान में रखना, बिल्कुल भी मैंडेटरी नहीं है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया अब CUET के जो डोमेन्स आप लोग देखने वाले हो वही एक एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया माना जा रहा है, क्योंकि du ने बोल दिया मेरिट का कुछ लेना देना है नहीं, आप जो क्राइटेरिया हम CUET की वेबसाइट पर मेंशन कर रहे हैं उसके अकॉर्डिंग अपना एग्जाम देके आओगे, हम आपको ले लेंगे। तो उन्होंने क्या बोला, आपको एक लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है, कोई भी लैंग्वेज हो सकती है, 13 लैंग्वेजेस हैं CUET के एग्जाम के अंदर, उसमें मोस्टली स्टूडेंट ने इंग्लिश को ही प्रेफर करा था। बाकी मैथमेटिक्स आप लोगों को देना है, और मैथमेटिक्स देना है इसका मतलब ये नहीं कि अगर आप मैथमेटिक्स दे दोगे तो आपका एडमिशन के लिए आप एलिजिबल हो जाते हो। delhi university ने यह भी बोला है कि जो क्लास ट्वेल्थ में आपके पास सब्जेक्ट है वही आपको सेलेक्ट करना है। That means कि अगर आप मैथमेटिक्स सेलेक्ट कर रहे हो तो ये आपकी मार्कशीट के अंदर मेंशन होना जरूरी है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने पिछली बार मिस्टेक क्या करी, वो सोचा कि यार मैथ्स तो थी नहीं, du में bba करना है, काम करते मैथ्स का डोमेन देंगे और जाके एडमिशन ले लेंगे। भाई नहीं होगा, आपको आगे आने वाले टाइम में आउट कर देंगे जब आपको वेरिफिकेशन के लिए बुलाया जाएगा। तीसरा आपको सिलेक्शन करना है जनरल टेस्ट, यानी कि अगर तीन टेस्ट आप दे रहे हो आप एलिजिबल हो delhi university के अंदर एडमिशन के लिए अप्लाई करने के लिए। चलिए नेक्स्ट की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट है आप लोगों का डोमेन स्पेसिफिक। तो उन्होंने क्या बोला था कि डोमेन आपको सिलेक्ट करना है जो कि आपका क्लास ट्वेल्थ में होना चाहिए। तो delhi university ने ये लिस्ट भी मेंशन करी थी अपनी वेबसाइट पे, जिसमें उन्होंने मैथमेटिक्स बी वन के अंदर रखा है। बी वन बी टू के बारे में बहुत अच्छे से मैं आप लोगों को अपकमिंग वीडियोस के अंदर समझाऊंगा। अभी आप बी वन समझो कि आपका जो क्लास ट्वेल्थ का सब्जेक्ट है मैथमेटिक्स, ये वही बी वन है। आगे की तरफ बढ़ते हैं और आगे आप लोगों को देखने को मिलेगा एडमिशन प्रोसेस। अब एडमिशन प्रोसेस में थोड़ा सा सिंप्लीफाइड कर देता हूं आप लोगों के लिए। पहला स्टेप आप लोगों का क्या है, CUET की वेबसाइट पे जाना, जो कि आपके सामने यहाँ पे दिख रही है। यह है CUET की वेबसाइट। यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन करना है। उसके बाद आप लोगों को दूसरे नंबर पे यूनिवर्सिटी का नाम सिलेक्ट करना है, delhi university का, ठीक है, यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली आप सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद तीसरा आपको अपना कोर्स मेंशन करना होता है। कोर्स मेंशन कौन सा करोगे आप? bms एक बार सिलेक्ट करोगे। अगेन आपको दोबारा से यूनिवर्सिटी delhi university सिलेक्ट करना है दूसरे नंबर पे। उसके बाद उसके अंदर आपको bba fia डाल देना है, ठीक है। एक ही एग्जाम से तीनों में आप एलिजिबल हो, लेकिन you have to mention these three courses in your CUET application form. उसके बाद आप लोगों को तीसरा bms ऐड कर लेना है। अब जैसे ही आप इसको ऐड कर लोगे उसके बाद आपसे बोलेगा डोमेन सिलेक्ट करने के लिए। अपना डोमेन आप कौन सा सिलेक्ट करोगे अपने, जल्दी से बताओ। इसमें आप सिलेक्ट करोगे अपना language plus maths plus GT, that is general test select करोगे। उसके बाद आप लोगों का एडमिट कार्ड आ जाएगा। एडमिट कार्ड आने के बाद आप लोगों को इनका एग्जाम देना है। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। आई होप ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा अच्छी तरीके से। सो, एग्जाम देने के बाद आपको मिलेगा स्कोर। स्कोर के बेसिस पे आपको यहाँ पे इनका काउंसलिंग प्रोसेस अटेंड करना है। delhi university की वेबसाइट पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। वहाँ पे आपको अपना CUET का स्कोर देना है, इन तीन डोमेन्स का आपको यहाँ पे एडमिशन मिल जाएगा। आप कॉलेजेस के बारे में बात कर लेते हैं, कौन कौन से कॉलेजेस हैं जहाँ पे आपको जो है bms कोर्स ऑफर कर रहे हैं। तो bms के लिए बहुत लिमिटेड सीट्स होती है। ये नाइन कॉलेजेस है जिनके अंदर आप लोगों को एक कोर्स देखने को मिलेगा। Aryabhatta college, CVS, Deendayal Upadhyay college, Keshav Mahavidyalaya, Ramlal Anand college, Ramanujan Shaheed Rajguru college of women, Shaheed Sukhdev college जो कि सबसे ज़्यादा हाई डिमांडिंग कॉलेज है इस यूनिवर्सिटी का। उसके बाद है Shri Guru Gobind Singh college of commerce. इनके अंदर यहाँ पे आप देख सकते हैं सीट्स इंटेक लिखा हुआ ये है अनरिजर्व कैटेगरी के लिए, ये एससी एंड ये एसटी ओबीसी माइनॉरिटी की कोई सीट्स नहीं है, सिर्फ और सिर्फ लास्ट वाले कॉलेज में Shri Govind Guru Gobind Singh college of commerce के अंदर आप लोगों को माइनॉरिटी की 23 सीट्स देखने को मिल रही है सिख माइनॉरिटी के लिए। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। सीट्स इंटेक आपको पता चल गया bms कितनी है। उसके बाद bba fia के बारे में बात कर लेते हैं। ये बहुत ही आ, कह सकते हैं कि लिमिटेड कॉलेजेस के अंदर अवेलेबल है। Only two colleges are there, Shaheed Rajguru college of applied science और दूसरा Shaheed Sukhdev college of business studies. इसके अंदर 23 सीट्स है, इसमें 45 सीट्स है अनरिजर्व के लिए, और बाकी एस सी एस टी के लिए भी सीट्स अलग से मेंशन करी हुई है। दूसरा आपके पास है बैचलर ऑफ बिजनेस इकोनॉमिक्स, जिसके अंदर आपके पास अगेन टेन कॉलेजेस हैं जो इस कोर्स को आगे ऑफर करते हैं। आप अच्छे तरीके से इसको देख भी सकते हैं। यहाँ पे ट्वेंटी थ्री सीट्स इसमें अवेलेबल है आर्यभट्टा कॉलेज में, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर इसमें, CVS, Gargi college, Lakshmibai college, Maharaja Agrasen college, Shivaji college, Shri Govind Guru Gobind Singh college of commerce, Shri Guru Nanak Dev Khalsa college, Shri Guru Tegh Bahadur Khalsa college. तो ये सारे कॉलेजेस आप लोगों को business of bachelor of business economics के अंदर देखने को मिल रहे हैं। तो ये मैंने कॉलेजेस इसलिए आप लोगों को दिखाए हैं क्योंकि जब आप आगे अपनी delhi university में काउंसलिंग के लिए अप्लाई करोगे तो आपको इन कॉलेजेस का सिलेक्शन करना होगा और आपको अच्छे से पता चल जाएगा कि किसमें ज़्यादा चांस है आपके एडमिशन होने के on the basis of seats availability. जिसमें ज़्यादा सीट्स है उसमें आपकी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा हो जाती है ऑफकोर्स। और अब हम बात कर लेते हैं प्लेसमेंट्स के बारे में। देखिए, मैं आपको सभी कॉलेजेस के प्लेसमेंट्स इस वीडियो के अंदर नहीं दिखा सकता, बट सबसे जो मेन बोला जाता है कि delhi university के अंदर हाईएस्ट सैलरी पैकेज जो देखने को मिलता है वो एस एस सी बी एस में मिलता है, Shaheed Sukhdev college of business studies के अंदर, जिसके अंदर हाईएस्ट सैलरी पैकेज यहाँ पे देख सकते हैं 36 लाख पर एनम तक का गया। ये 21-22 की रिपोर्ट है, लेटेस्ट रिपोर्ट अभी इनकी वेबसाइट पे नहीं आई है। इसके बाद 220 प्लस ऑफर्स करे गए थे, 9.8 lakh per annum average salary package student को मिला है यहाँ पे। एंड टॉप 100 पैकेजेस को देखते हैं तो 12 लाख पर एनम के यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। अब ये जो सैलरी पैकेज है आप देखो रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट, यहाँ पे ईयरली फीस रहती है twenty thou-, twenty six thousand per annum. Mostly on an average करोगे तो 23 टू 25 के बीच में आप लोगों को ईयरली सेल जो है आप लोगों का फीस स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। तो तेईस हज़ार रुपये इंटू तीन यानी कि साठ से सत्तर हज़ार रुपये आप लोगों की ग्रेजुएशन में लग रहे हैं और रिटर्न इन्वेस्टमेंट आप लोगों को लैक्स में मिल रहा है। तो ये है delhi university का मेन अट्रैक्शन। तो इसके बाद हम बात कर लेते हैं एंट्रेंस एग्जाम के बारे में। अब आप लोग जब अपना CUET के अंदर एंट्रेंस एग्जाम देने जाओगे तो वहां पे आप लोगों को एक लैंग्वेज टेस्ट का सिलेक्शन करना है। अब उसके अंदर आएंगे आप लोगों के टोटल फिफ्टी क्वेश्चन, जिसके अंदर से आपको फोर्टी ही क्वेश्चंस देने हैं, दस आप स्किप कर सकते हो। हर एक करेक्ट आंसर में फाइव मार्क्स मिलेंगे। टोटल जो आप लोगों का लैंग्वेज टेस्ट है उसके जो टोटल मार्क्स है वो टू हंड्रेड का होगा आपका, और फोर्टी फाइव मिनट्स आपको इसके लिए दिए जाएंगे। अब यहाँ पे टोटल एग्जाम की ड्यूरेशन आप कैलकुलेट कर सकते हैं, forty five plus forty five plus sixty, इस तरीके से, क्योंकि हर एक टेस्ट के अलग ड्यूरेशन दी गई है। तो लैंग्वेज टेस्ट का आपका 45 मिनट्स का ड्यूरेशन हो गया। उसके बाद डोमेन स्पेसिफिक में आप दोगे मैथमेटिक्स। मैथमेटिक्स के अंदर आपसे सेम वही चीज है, 40 क्वेश्चन आपको देने हैं, 10 आप स्किप कर सकते हो, 5 नंबर हर एक करेक्ट आंसर में मिलेंगे, टोटल 200 नंबर का ये हो गया। 45 मिनट्स का इसका ड्यूरेशन मिलेगा। यानी कि मैथमेटिक्स की ड्यूरेशन अलग इसलिए दी गई है, हर एक टेस्ट इंडिविजुअल है, सबका कंबाइंड टेस्ट नहीं बन रहा, क्योंकि यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना होता है। अगर आपका इसमें दूसरा सब्जेक्ट आप एग्जाम दे रहे होते तो वहाँ पे आपको दो डोमेन देने पड़, पड़ सकते थे, तो दो डोमेन लोगे तो फिर 90 मिनट्स का ड्यूरेशन हो जाएगा। इस तरीके से आपको समझना है। तो यहाँ पे आपका सिर्फ एक ही टेस्ट है मैथमेटिक्स का, तो 45 मिनट ईच होता है, पर सब्जेक्ट लिखा है तो एक ही सब्जेक्ट तो 45 मिनट्स ये हो गया, 45 मिनट्स फॉर लैंग्वेज, 90 मिनट्स ये हो गए, प्लस 60, यानी कि 150 मिनट का आपका एग्जाम होने वाला है bms, BBE और bba फाइनेंस के लिए। जनरल टेस्ट के अंदर आपसे 75 क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, जिसमें से 15 क्वेश्चन आप स्किप कर सकते हो और 60 आपको देने होंगे। करेक्ट आंसर पे 5, 300 का इसका टोटल मार्किंग होगा और 60 मिनट्स यानी कि एक घंटा आपको इसमें देखने को मिलेगा।
अब बात करते हैं सिलेबस के बारे में। देखिए, बहुत सारी चीज़ें मैं आपको एक ही वीडियो में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आप इधर उधर से छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन लेके आओगे तो यार आपको कंफ्यूजन हो जाएगी, आप मेहनत भी करोगे, लास्ट में पता चलेगा कि मैं एलिजिबल ही नहीं था, मैंने गलत टेस्ट दे दिए। इसलिए आप प्लीज़ थोड़ा सा टाइम निकाल के इसको और देखो, है ना, समझने की कोशिश करो इसको। सिलेबस के बारे में बात कर लेते हैं। बहुत ही सिंपल सा सिलेबस है। जो आप लोगों का डोमेन है मैथमेटिक्स, वो प्योरली क्लास ट्वेल्थ का आपका सब्जेक्ट पूछा जाएगा, वो भी आप लोगों की वेबसाइट पर मैंशन है, दिल्ली इसकी CUET की वेबसाइट पर मैंशन है। एक तरीके से समझ लो क्लास ट्वेल्थ की मैथ्स पढ़ रहे हो, समझ लो आपका डोमेन रेडी हो गया मैथमेटिक्स का। जीटी और इंग्लिश लैंग्वेज एक इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हैं यहाँ पे, क्योंकि आप क्लास ट्वेल्थ में आज की डेट में नहीं पढ़ रहे हो। तो इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर आपसे factual, narrative, literary, verbal ability, rearranging the parts, choosing the correct word, यानी कि word word substitution, synonyms and antonyms पूछा जाएगा। वोकेबलरी यानी कि आपका स्पॉटिंग एरर्स कह सकते हैं एक तरीके से, सिनोनिम एंटोनिम्स के अंदर भी आपका वोकेबलरी आ जाता है। इसके बाद आता है आप लोगों का जनरल टेस्ट। जनरल टेस्ट के अंदर आप लोगों से करंट अफेयर जो कि प्रीवियस सिक्स मंथ्स की बेसिकली देखी जाती है, तो आप दिसंबर से पढ़ना शुरू कर देना यार, मैं तो यही बोलूंगा नवंबर दिसंबर से पढ़ना शुरू कर दो अपना करंट अफेयर्स को। General knowledge, general mental ability, numerical ability, quantitative reasoning, application of basic mathematics, यानी कि क्लास एट्थ लेवल तक की आप लोगों की जो है मैथमेटिक्स पूछी जाएगी, लॉजिकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग आपसे पूछी जाएगी। तो जनरल टेस्ट के अंदर इसलिए 60 क्वेश्चंस आप लोगों को से पूछे जा रहे हैं क्योंकि इसके अंदर within a general test three sections available है, current affair, general knowledge, numerical ability, reasoning. तो आपको इसके लिए अच्छा खासा टाइम निकालना पड़ेगा। ये आपका क्लास ट्वेल्थ में नहीं दिया जाता, तो जितने भी प्रोफेशनल कोर्सेज है सब में आपसे जनरल टेस्ट की रिक्वायरमेंट रखी जाएगी। तो do focus on this section. English plus general test आप लोगों को एलिजिबल बना देता है, not even in Delhi University, BMS, BBE. आप इसके अलावा more than 35 central universities and state government universities को टारगेट कर सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज के लिए। तो अगर आप प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो आप लोग जुड़ सकते हैं हमारे मिशन एडमिशन बैच के साथ, जिसके अंदर हम आपको CUET की प्रिपरेशन तो करा ही रहे हैं, ऑफकोर्स delhi university के एंट्रेंस एग्जाम की तो आपको मिलेगी मिलेगी, IPU CET जिसमें BBA कोर्स आपको कराया जाता है, MSU बड़ौदा गुजरात के अंदर, पटना यूनिवर्सिटी, Symbiosis University जैसे डीम्ड यूनिवर्सिटी, IPMAT जो IIMs के लिए करवाया जाता है, doctor B R Ambedkar university, Narsee Monjee institute of management studies, Saint Xavier's, BHU, BBA, BCom honours entrance exam, सब कुछ आप लोगों को इसके अंदर कंबाइन करके पढ़ाया जाएगा। एक ही कोर्स के साथ, एक ही मिशन एडमिशन के साथ आप मल्टीपल यूनिवर्सिटीज को टारगेट कर सकते हैं। सो delhi university का एडमिशन प्रोसेस खुद में एक बहुत बड़ी चीज़ बन चुका है। इसको समझना, इसको टाइम देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि क्लास ट्वेल्थ की इंपॉर्टेंस कहीं ना कहीं कम होती जा रही है। तो आपको आने वाले टाइम में अभी से अवेयरनेस अपने अंदर लानी पड़ेगी regarding your admission process and your courses. So I hope ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो लाइक जरूर करना एंड CUET की एंट्रेंस एग्जाम प्रिपरेशन के लिए जुड़ जाइए Higher Education के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के एजुकेशन कंटेंट के साथ। Thank you so much.